तो दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में trading करते हैं, वो भी Angleone की एप्लीकेशन का यूज़ करके, तो ऐसे में ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस video में हम लोग ये जानने वाले हैं कि Angleone की एप्लीकेशन में किए गए trading का Profit and Loss statement kaise nikal sakte hain। जी हाँ दोस्तों, एक ट्रेडर के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि वह अपने Profit and Loss का स्टेटमेंट निकाले, वह यह जाने कि उसने इस मंथ कितना प्रॉफिट या लॉस किया है, इससे पिछले मंथ उसने कितना प्रॉफिट किया है, या फिर अब तक उसने जितने भी trading किया है अभी शुरू से लेकर अभी तक का, उसमें उसने कितना प्रॉफिट या लॉस किया है, उसकी जानकारी उसे मिल सके। इसकी वजह से वह अपने trading करियर के बारे में डिसीजन ले सकता है कि उसको आगे क्या करना है और उसको इस स्टॉक मार्केट की फील्ड में कितना मेहनत करना है। तो बेसिकली आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप कितना प्रॉफिट में है या फिर लॉस में है। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस video को और जानने की कोशिश करते हैं कि आप Angleone की एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने Profit and Loss का स्टेटमेंट कैसे निकाल सकते हैं। तो इसके लिए आप सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में ये जो Angleone की एप्लीकेशन है आप इसको ओपन कर लीजिए। एंड Angleone की एप्लीकेशन के ओपन होने के बाद आपके सामने में यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। सो यहाँ पर आपको बेसिकली करना ये है कि यहाँ पर आपको सबसे नीचे में कुछ ऑप्शंस देखने को मिल रहे होंगे, जैसे कि होम टैब है, वॉच लिस्ट है, पोर्टफोलियो है, ऑर्डर्स है, और इसी के लास्ट में एक ऑप्शन है अकाउंट्स का। सबसे लास्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड के कॉर्नर में बिल्कुल में नीचे में। सो आप सिंपली यहाँ पर ये जो अकाउंट वाला ऑप्शन है आप इस अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जितना भी फंड वगैरह है वो आपको यहाँ पर शो करेगा। एंड इसके इस पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ऐसे में आप यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन है यहाँ पर रिपोर्ट एंड स्टेटमेंट करके एक ऑप्शन है, और इसके नीचे में कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे कि एक ऑप्शन है सेकंड नंबर पे Profit and Loss का। आप यहाँ पर देख सकते हैं Profit and Loss का एक ऑप्शन है यहाँ पर। आप सिंपली यहाँ पर इस Profit and Loss वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आपको यहाँ पर आपका जो भी Profit and Loss का स्टेटमेंट आपके सामने में ओपन हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 5 अक्टूबर 2022 से 4 अप्रैल 2023 तक, यानी कि एक साल में मैंने अभी तक इस Angleone की एप्लीकेशन में कितना प्रॉफिट या लॉस किया उसका स्टेटमेंट मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो नेट रिलीज्ड पीएनएल है बारह सौ ग्यारह रुपीज़ का प्रॉफिट मैंने अभी तक जनरेट किया है, यानी कि एक साल के trading में, यानी कि 5 अक्टूबर 2022 से 4 अप्रैल 2023 के बीच में मैंने यहाँ पर बारह सौ ग्यारह रुपीज़ का प्रॉफिट जनरेट किया है, जिसमें मैंने यहाँ पर टोटल तेरह सौ सत्तावन का प्रॉफिट मैंने जनरेट किया। बट यहाँ पर इसका जो चार्जेस वगैरह है वो सभी चार्जेस जो कि एक सौ छियालीस रुपये का चार्जेस है, सो इसको माइनस करके यहाँ पर जो नेट अमाउंट बनता है वो बारह सौ ग्यारह रुपीज़ है। साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे में जितने भी ट्रांजेक्शन आपने किए हैं अभी तक, यानी कि पाँच अक्टूबर 2022 से लेकर चार अप्रैल 2023 तक का उस, उस दिन का टोटल ट्रांजेक्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं एक साल का। आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक कुछ शेयर्स जो है, जैसे कि एक्सिस बैंक है जिसमें मुझे फिफ्टी नाइन रुपीज़ का लॉस हुआ है, और ठीक इसी तरह कोल इंडिया का एक शेयर है जिसमें मैंने टेन क्वान्टिटीज़ लिया था और मुझे इस पर एक सौ उनसठ रुपीज़ का लॉस हुआ है। ठीक इसी तरह पी एफ सी नाम का एक शेयर है जिसको मैंने जिसमें मैंने दो सौ दो रुपीज़ का प्रॉफिट जनरेट किया था। सो बेसिकली यहाँ पर जो प्लस का आइकन आप यहाँ पर देख रहे हैं और ग्रीन का सिग्नल आप यहाँ पर देख रहे हैं, मतलब कि ये आपका प्रॉफिट है, और जो रेड अमाउंट आप यहाँ पर देख रहे हैं वो आपका लॉस का स्टेटमेंट है। सो मान लीजिए आपको यहाँ पर किसी स्टेटमेंट को अच्छे से देखना है। सो मान लीजिए जो बैंक ऑफ बड़ौदा का स्टेटमेंट आप यहाँ पर देख रहे हैं, आपको इसके बारे में अच्छे से जानकारी लेना है कि आपने ट्रेड वगैरह कैसे किया था। तो ऐसे में आप सिंपली यहाँ पर जो बैंक ऑफ बड़ौदा का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर दीजिए एंड इसके बाद इसका जो टोटल डिटेल्स है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ट्रेड है ये एग्जीक्यूट किया गया था 25 जनवरी 2023 को, मैंने इसको सेल किया था। इसका टेन क्वांटिटी और पंद्रह क्वांटिटी भी सेल किया था, जिसमें मुझे आठ सौ छः रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ था। साथ ही साथ दस क्वांटिटी में मुझे एक सौ चौंतीस रुपीज़ का लॉस हुआ था। और इन सभी को प्लस माइनस करने के बाद जो नेट पी एन एल निकलता है वो छः सौ बहत्तर रुपीज़ का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट हुआ था। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्रोडक्ट है डिलीवरी में था, क्वान्टिटी टोटल ट्वेंटी फाइव था और इसका जो चार्जेस मुझे लगा था वो आठ रुपये चौंतीस पैसे के आसपास का चार्जेस इसमें लगा। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पर Angleone की एप्लीकेशन से किए गए ट्रांजेक्शन और ट्रेड की रिपोर्ट निकाल सकते हैं। और साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे ऊपर में 2023 ईयर के नीचे में कुछ मंथ दिए गए हैं, जैसे कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल। सो आप यहाँ से यहाँ पर आप देख सकते हैं जनवरी में ग्रीन सिग्नल है, फरवरी में रेड है, मार्च में रेड है, मतलब कि फरवरी मार्च में हमने लॉस बुक किया है और जनवरी और अप्रैल हमारा प्रॉफिट में रहा है। सो मान लीजिए आपको यहाँ पर किसी मंथ की डिटेल्स देखनी है कि, कि मान लीजिए आपको जनवरी के बारे में जानना है, तो आप सिंपली इस जनवरी वाले ऑप्शन पे टैप कर दीजिए एंड इसके बाद आपका जनवरी मंथ का स्टेटमेंट ओपन हो जाएगा। सो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमने चार दिन ट्रेड किया था, यानी कि चार दिन हमने यहाँ पर अपने होल्डिंग में पड़े हुए शेयर्स को सेल किया था, जिसमें से सोलह, अठारह और पच्चीस तारीख को सेल किया गया जो शेयर था वो प्रॉफिट में रहा, बट यहाँ पर चौबीस का जो शेयर था वो नेगेटिव में था, वो प्रॉफिट में नहीं था। और साथ ही साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं जनवरी मंथ का जो हमारा नेट पी एन एल है जो कि यहाँ पर प्रॉफिट में रहा था तेरह सौ अठारह रुपीज़ का, वो भी आपको यहाँ पर शो हो जाएगा। साथ ही साथ आप यहाँ पर आपने जनवरी मंथ में कितना ट्रांजेक्शन वगैरह किया उसकी डिटेल्स आप यहाँ पर नीचे में स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं, यानी कि जनवरी मंथ में आपने कौन कौन से शेयर्स में trading किया, किस शेयर को सेल किया, उसकी डिटेल्स आप यहाँ पर इस पेज को स्क्रॉल डाउन करके देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप यहाँ पर किसी स्पेसिफिक डेट या फिर किसी स्पेसिफिक ईयर या फिर आपने अब तक कितना प्रॉफिट जनरेट किया उसकी भी डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो इसके लिए यहाँ पर सबसे ऊपर में जो डेट रेंज का ऑप्शन है, आप सिंपली यहाँ पर इस डेट रेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए एंड इसके बाद आप सेवन डेज़, फिफ्टीन डेज़ या फिर थर्टीन डेज़ का स्टेटमेंट भी निकाल सकते हैं। या फिर नीचे में ये जो कस्टम का ऑप्शन है, आप इस कस्टम वाले ऑप्शन पे टैप करके कोई स्पेसिफिक डेट डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रॉम स्टार्टिंग डेट, यानी कि आप यहाँ पर कब से स्टार्टिंग डेट आप यहाँ पर क्या रखना चाहते हैं स्टेटमेंट का, वो आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए। सो इसके लिए आप ये जो कैलेंडर है आप सिंपली यहाँ पर इसको ऊपर की साइड स्क्रॉल अप कीजिए एंड स्क्रॉल अप करते करते आप यहाँ पर जिस भी डेट से स्टार्टिंग करना चाहते हैं आप उस डेट पर क्लिक कर दीजिए। सो मैं यहाँ पर जो डेट है वो मैं यहाँ पर तीन साल बैक का डेट निकालना चाहता हूँ, यानी कि थ्री इयर्स का इसमें से स्टेटमेंट निकलता है, तो मैं टोटल स्टेटमेंट देखना चाहता हूँ। तो मैं ऐसे में यहाँ पर इस पेज को स्क्रॉल डाउन करते हुए सबसे लास्ट यानी कि दो हज़ार बाईस का जो सेशन है, यानी कि 2020 का जो सेशन है, मैं उस पर आ चुका हूँ। सो मैं यहाँ पर किसी भी स्पेसिफिक डेट जैसे कि पाँच का मुझे शो हो रहा है तो मैं पाँच पर क्लिक कर देता हूँ। एंड इसके बाद ये जो नीचे में अप्लाई का ऑप्शन आप देख रहे हैं, आप इस अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पाँच अप्रैल 2020 से पाँच अप्रैल 2023 का डेट सेट हो चुका है, जो कि मैंने आपको बता दिया है कि तीन साल का ही डेट आप यहाँ से निकाल सकते हैं। एंड इसके बाद ये जो अप्लाई का ऑप्शन है, इस पर टैप करने के बाद आपके सामने में इन तीन साल के अंदर में कितना आपने प्रॉफिट या लॉस किया है उसका कंप्लीट स्टेटमेंट आपके सामने में ओपन हो जाएगा। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेट पी एन एल में आप यहाँ पर देख सकते हैं माइनस इक्कीस सौ नौ रुपीज़ शो कर रहा है, मतलब कि यहाँ पर मैंने तीन साल के अंदर में इक्कीस सौ नौ रुपीज़ का लॉस बुक किया है। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो चार्जेस है वो एक हज़ार बिरानवे रुपीज़ या छियानवे रुपीज़ के आसपास पड़ा है मुझे। और साथ ही साथ इसमें इसमें जो लॉस है वो एक हज़ार बारह रुपीज़ का है, यानी कि टोटल को ऐड करने के बाद इक्कीस सौ नौ रुपीज़ का टोटल लॉस मेरा बनता है। सो यहाँ से आपको टोटल एवरेज डाटा यहाँ से आपको मिल जाता है कि आपने कितना लॉस या प्रॉफिट जनरेट किया है। और साथ ही साथ नीचे में अगर आप देखेंगे तो नीचे में आपने जितने भी शेयर्स को परचेज़ किए हैं, सेल किया है, उसकी सारी लिस्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। सो आप इन लिस्ट को देख सकते हैं और अपने हिसाब से इन लिस्ट पर इन इनमें से जो भी जिस भी स्टॉक्स के बारे में आपको अच्छे से डिटेल में जानना है स्टॉक या ऑप्शन के बारे में, तो आप सिंपली वहाँ पर इस स्टॉक पर क्लिक करके इसके बारे में टोटल डिटेल्स देख सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह से आप यहाँ पर Angleone की एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने अपने जो भी आपने यहाँ पर प्रॉफिट या लॉस किया उसका स्टेटमेंट आप यहाँ से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी दूसरे वीडियोस में। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।